दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। आज 8 मई 2021 है। महत्वपूर्ण खबरों को देख लेते हैं। कोविड लोन बुक बैंकों को ज़्यादा से ज़्यादा ऋण और सस्ते दरों में उपलब्ध बैंक करा सके लोगों को, विशेषकर हेल्थ सेक्टर में वर्तमान में ज़रूरत है। तो इसके लिए कोविड लोन बुक एक अलग खिड़की ओपन की गई है आरबीआई के द्वारा। इसके लिए सबसे पहले जो रिवर्स रेपो रेट था उसमें उसको चार परसेंट से घटाकर थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया, जिससे बैंकों को सहायता मिलेगी सस्ते लोन देने में। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में पचास हज़ार करोड़ रुपए की ऑन टैप लिक्विडिटी विंडो खोली है। ऑन टैप का मतलब तैयार, ऑन टैप लिक्विडिटी विंडो वह फंड है जिसे तुरंत प्रदान किया जाना है। योजना क्या है? इस कदम के तहत बैंक वैक्सीन निर्माताओं, टीका के आयातकों, पैथोलॉजी लैब, अस्पतालों और औषधालयों, टीकों के आपूर्तिकर्ताओं, लॉजिस्टिक फर्मों आदि को ऋण सहायता प्रदान कर सकते हैं। ये ऋण जो होगा रेपो रेट पर दिया जाएगा, ध्यान रखिएगा, रे रेपो रेट पर दिया जाएगा। कोविड लोन बुक इस नई विंडो के तहत बैंकों द्वारा प्रदान किए गए ऋण का एक खाता है। बैंक कोविड ऋण पुस्तिका खोल सकते हैं। वे अपनी अधिशेष तरलता को आरबीआई के साथ कोविड लोन बुक के आकार में पार कर सकते हैं। यह रिवर्स रेपो रेट पर किया जाए, गलत है, ये रेपो रेट पर दिया जाएगा जो ये लोन है। इसके लिए आरबीआई ने फोर परसेंट से अभी घटाकर कितनी कर दी है, रिवर्स रेपो रेट थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कर दी है। चलिए, आर्थिक रिकवरी में कोविड लोन बुक कैसे मदद करेगा? तो इस समय जब अर्थव्यवस्था मंदी के दौर से गुजर रही है तो बैंकों को आर्थिक सुधार में मदद करने के लिए अधिक उधार देना चाहिए। इसके विपरीत बैंक आरबीआई के पास धनराशि जमा कर रहे हैं। इससे क्या इसमें बैंकों की गलती है? बिल्कुल नहीं। तो कोविड नाइन्टीन संकट और लॉकडाउन के कारण स्थिति ही ऐसी बनी है कि बैंक लोगों को पैसा उधार देने के बजाय फंड्स को पार करके ज़्यादा कमा रहे हैं, अर्थात जो आरबीआई से पैसा मिलता है ब्याज के रूप में उससे ज़्यादा कमा रहे हैं। अब आरबीआई को अधिक पैसा उधार देने के लिए बैंकों को प्रोत्साहित करना होगा, इसीलिए कोविड लोन बुक पेश किया गया है। यह बैंकों को बाजार में अधिक धन उधार देने के लिए मजबूर करेगा और सहायता भी प्रदान करेगा। यह बदले में आर्थिक विकास को बढ़ावा देगा। चीन ने ऑस्ट्रेलिया के साथ सभी व्यापारिक समझौते पर रोक लगाई। मैंने कई बार आपको बताया है, ऑस्ट्रेलिया क्वाड का सदस्य है। चाइना कई बार क्वाड सदस्य के रूप में ऑस्ट्रेलिया की काफ़ी बुराई कर चुका है। अब ये कड़े कदम ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ही क्यों उठाता है, जापान अब भारत और अमेरिका के अगेंस्ट क्यों नहीं उठा पाता? देखिए, भारत की तो बात ही छोड़िए, भारत पर तो पूरी तरह निर्भर है चाइना। भारत एक बड़ा बाजार है चाइना के लिए, तो चाइना की तो इतनी हिम्मत है नहीं। हाँ, भारत कर सकता है, लेकिन भारत पहले उस लायक बने, अर्थात पहले मेक इन इंडिया जैसी योजनाएं सफल हों, भारत मैन्युफैक्चरिंग हब बने, ठीक है, इतने आयात की आवश्यकता न पड़े, यहाँ पर जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई हो सके, गुणवत्तापूर्ण और सस्ते सामान उपलब्ध हो सके।
अब ये हम नहीं उपलब्ध करा पाते हैं, हमारा मार्केट उपलब्ध नहीं करा पाता, इसलिए हमको चाइना जैसे देशों से आयात करना पड़ता है। आपको पता है बहुत ज़्यादा आयात हम करते हैं चाइना से। अगर हम आ, खुद सामान बनाएं अपने यहाँ और चाइना को टक्कर दे सकें उन सामानों में, तो इससे निजात पाई जा सकती है। रोक अगर हम न लगाएं तब भी लोग भारत मेड इन इंडिया सामान ही ज़्यादा खरीदेंगे। बस चाइना को टक्कर देने की क्षमता होनी चाहिए हमारे बाज़ार को, वो नहीं है। तो फिलहाल हम जो बात कर रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया, देखिए निर्यात सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया का मैक्सिमम निर्यात चाइना के साथ होता है। ऑस्ट्रेलिया निर्यात करता है चाइना को, तो वो निर्यात करता है तो चाइना कभी भी ऑस्ट्रेलिया पे प्रेशर बनाने की स्थिति में रहता है। आपको पता है कि पिछले वर्ष जब कोरोना 2019 महामारी आई थी तभी ऑस्ट्रेलिया और चाइना के संबंधों में तल्खी देखने को मिली थी, जब ऑस्ट्रेलिया ने आरोप लगाया था और जांच की मांग की थी कि चाइना के चाइना में जा कर के जांच करनी चाहिए, उसके लैब में जांच करनी चाहिए कि कोरोना वायरस वहाँ से आया है नहीं आया है। चाइना ने उस समय भी काफ़ी गुस्सा दिखाया था ऑस्ट्रेलिया के ऊपर, तमाम प्रतिबंधों की घोषणा की थी कि हम लगा देंगे ऐसे ऐसे अगर ऑस्ट्रेलिया करता रहा। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया मालाबार जो सैन्य अभ्यास होता है उसमें भाग लेने वाली बात आई, तब भी चाइना ने आग दिखाई थी। अभी क्या किया है, ऑस्ट्रेलिया ने दो प्रमुख समझौतों को रद्द कर दिया है जो कि बी आर आई से, बेल्ट रोड इनिशिएटिव से संबंधित थे। तो इससे चाइना बौखला गया और चाइना ने ऑस्ट्रेलिया के साथ सभी व्यापारिक समझौते पर रोक लगा दी है। चीन ने ऑस्ट्रेलिया के साथ सभी व्यापारिक समझौतों पर रोक लगाई है। चीन ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के साथ महत्वपूर्ण आर्थिक बातचीत, व्यापारिक समझौतों को अनिश्चित काल हेतु स्थगित कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने तेवर सख्त जो दिखाया था चाइना के अगेंस्ट और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के दो समझौतों को रद्द किया, उसके बाद चाइना गुस्सा हो गया। ऑस्ट्रेलिया ने साल 2019 में कोरोना की शुरुआत को लेकर वायरस की उत्पत्ति के मामले में जांच की मांग की थी। चीन के उसी समय संबंध तनावपूर्ण हो गए थे ऑस्ट्रेलिया से। भारत ताइवान संबंध भी चर्चा का विषय है, या वो वन चाइना पॉलिसी। सीधी सी बात है कि भारत ताइवान संबंध और भारत चूंकि वन चाइना पॉलिसी को मान्यता प्रदान करता है, वन चाइना पॉलिसी को मान्यता प्रदान करेगा तभी चाइना से संबंध होगा कोई भी देश, ठीक है। तो इसलिए ताइवान को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में भारत मान्यता देता नहीं है, इसलिए भारत ताइवान के संबंध सीमित हैं, व्यापक नहीं हो पाए हैं। तो हाल ही में ताइवान द्वारा भारत को कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने के लिए ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और सिलेंडर के रूप में सहायता उपलब्ध कराई गई है। पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, जो कि मेन चाइना है, ताइवान को अपने एक प्रांत के रूप में देखता है।
अर्थात अपना ही भूभाग मानता है, जबकि ताइवान में अपनी खुद की लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई सरकार है और वहाँ के लोग ताइवान को मेनलैंड चाइना की राजनीतिक प्रणाली और विचारधारा से अलग मानते हैं, अपने आप को अलग देश मानते हैं। चीन और ताइवान के मध्य संबंध काफ़ी नाजुक हैं, जिसमें पिछले सात वर्षों के दौरान सुधार हुआ है, लेकिन समय समय पर इनके संबंधों में उतार चढ़ाव देखा जाता है। वन चाइना पॉलिसी है क्या? इसका आशय चीन की उस कूटनीति से है जिसमें केवल एक चीनी सरकार को मान्यता दी जाती है। इसके तहत चाइना विभिन्न जो स्वतंत्र देश अपने आप को समझते हैं, ऐसे लैंड्स हैं, उनको अपना ही भूभाग मानता है और उसको एक ही चाइना मानता है। एक नीति के तौर पर इसका अर्थ यह है कि पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना से कूटनीतिक संबंधों के इच्छुक देशों को रिपब्लिक ऑफ चाइना से संबंध तोड़ने होंगे। अर्थात रिपब्लिक ऑफ चाइना कौन कहलाता है? चीनी गणराज्य, ठीक है, आरओसी जिसको कहते हैं, जिसको ताइवान कहते हैं, उससे संबंध तोड़ने होंगे। ताइवान सबसे अधिक आबादी वाला ऐसा राष्ट्र है जो संयुक्त राष्ट्र का सदस्य नहीं है और साथ ही यह संयुक्त राष्ट्र के बाहर सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भी है। भारत ताइवान संबंध की बात करें तो भारत और ताइवान के बीच औपचारिक राजनयिक संबंध नहीं है, क्योंकि भारत वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करता है। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में दोनों देशों ने एक दूसरे की राजधानियों में प्रतिनिधि कार्यालय स्थापित किए हैं। एक चीन नीति की वन चाइना पॉलिसी की बात करें तो भारत के लिए ताइवान के साथ अपने द्विपक्षीय संबंधों को पूरी तरह से विकसित करना अपेक्षाकृत मुश्किल है, जब तक भारत वन चाइना पॉलिसी को मान्यता प्रदान करता है। भारत एक काम कर सकता है, जब बहुत तनाव की स्थिति थी तो ऐसी डिमांड भी उठी थी कि भारत को चाइना की बजाय ताइवान के साथ संबंध स्थापित करना चाहिए, वन चाइना पॉलिसी को कैंसिल कर देना चाहिए और ताइवान से ही मैक्सिमम वस्तुओं का आयात करना चाहिए। इससे बाजार की डिमांड भी पूरी हो जाएगी और चाइना पे निर्भरता भी कम की जा सकेगी, जो कि एक अच्छा सुझाव भी था। भारत भारत जो है, जो ऐसे पंद्रह देशों में शामिल नहीं है जिन्होंने ताइवान को एक राष्ट्र के रूप में मान्यता प्रदान की है। ओके, एशियाई शेर हाल ही में चर्चा में रहे, कोविड के कारण कोरोना से संक्रमित हो गए बेचारे। हैदराबाद में हाल ही में हैदराबाद के नेहरू प्राणी उद्यान में आठ एशियाई शेरों में कोविड नाइन्टीन संक्रमण की पुष्टि हुई है। यह भारत में इस प्रकार का पहला ज्ञात मामला है। पिछले वर्ष 2020 में एक बाघ जो कि न्यूयॉर्क में ब्रोंक्स चिड़ियाघर में स्थित था, उसको कोविड नाइन्टीन हो कोविड हो गया था, ठीक है, जिसके कारण चर्चा में आया था। एशियाई शेर के विषय में बात करें तो पैंथरा लियो पर्सिका उप प्रजाति का एक सदस्य है। यह मूलतः भारत तक ही सीमित है या भारतीय उपमहाद्वीप में भी कहीं कहीं ये विद्यमान पाया जाता था। वर्तमान में भारत में भी वो भी गुजरात के गिर राष्ट्रीय उद्यान में सीमित है।
पूर्व में ये पश्चिम और मध्य पूर्व एशिया में भी पाए जाते थे, लेकिन इन क्षेत्रों में आवासीय क्षति के कारण विलुप्त हो गए। एशियाई शेर एक समय में पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश और मध्य भारत के पास की पर्यावेश में पाए जाते थे। वर्तमान में गिर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य एशियाई शेर का एकमात्र निवास स्थान है। वर्ष 2020 में गिर वन क्षेत्र में एशियाई शेरों की आबादी में वृद्धि दर्ज की गई थी, जो कि एक अच्छी खबर आई थी। इन शेरों को प्राकृतिक आपदा, अवैध शिकार, मानव पशु संघर्ष आदि से खतरा है। अगर इनके संरक्षण की स्थिति देखें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट जो जारी होती है उसमें लुप्तप्राय प्रजाति में आते हैं, साइट्स के परिशिष्ट वन में आते हैं और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर अनुसूची वन में इनको रखा गया है। संरक्षण के प्रयास की बात करें तो केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा एशियाई शेर संरक्षण परियोजना एक विशेष परियोजना इनके संरक्षण के लिए 2018 से 2021 की अवधि तक चलाई जा रही है। डेली करंट अफेयर्स में कुछ महत्वपूर्ण अभी हमने तो देखा ही, भारतीय रिजर्व बैंक ने स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए निम्न में से कितने करोड़ रुपए कर्ज देने की घोषणा की है? तो पचास हजार करोड़ रुपए ये रेपो रेट में दिया जाएगा। अभी हमने देखा इसके बारे में। किस राज्य के पश्चिम खासी हिल्स जिले के पास एक इलाके से करीब दस करोड़ वर्ष पहले के सारोपॉड डायनासोर की हड्डियों के जीवाश्म मिले हैं। बहुत महत्वपूर्ण है मेघालय राज्य से। ओके, मेघालय के पश्चिमी खासी हिल्स जिले के पास एक इलाके से करीब दस करोड़ साल पहले के सारोपोड डायनासोर की हड्डियों के जीवाश्म मिले हैं। यह इस क्षेत्र में सारोपोड की खोज की पहली घटना है। उनकी गर्दन लंबी, छोटे सिर, लंबी पूंछ और स्तंभ की तरह चार पैर होते थे। मेघालय ऐसा पांचवा राज्य बन गया है जहां सौरोपोड के साक्ष्य मिले। इससे पहले गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु में इस तरह के साक्ष्य पहले ही मिले हैं। प्रश्न इस तरह से पूछेगा कि मेघालय पहला ऐसा राज्य है जहां पे सौरोपोड के साक्ष्य मिले हैं, जो कि गलत हो जाएगा। वो पांचवा राज्य, इसके पहले चार अन्य राज्यों में भी साक्ष्य मिल चुके हैं। नासा के अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब ने किस ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है? बहुत ही महत्वपूर्ण खोज है ये शुक्र ग्रह से। ओके, तो नासा के अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब ने शुक्र ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है। इन संकेतों का पता चला तब, तब चला जब इस स्पेस प्रोब ने शुक्र के ऊपरी वायुमंडल पर उड़ान भरी। पार्कर सोलर प्रोब ने शुक्र के वायुमंडल को मापा है। यह तीस वर्षों में शुक्र ग्रह के वायुमंडल का पहला प्रत्यक्ष माप है। तो thanks for watching. आप लोग प्रीलिम्स, मेंस, मुख्य परीक्षा की बैच शुरू हो गई दोस्तों, वीडियोस भी आने स्टार्ट हो गए हैं। तो आप nine four five three double seven five zero three nine पर संपर्क करके जुड़ सकते हैं। व्हाट्सअप है, इस पर जानकारी ले सकते हैं। सोशोलॉजी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, हिंदी साहित्य और पी एस I R, इनकी क्लासेस अगर करनी हो ऑप्शनल की तो आप हमारे यहाँ संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।